हमारे पास पहले की अपिक्षा बहतर अनुगों है पहले कि अपिक्षा अच्छे सुजादन है और अब एक वैक्सिन भी हमारे पास है जन जागी दारी के साथ साथ हमारे परिश्रमी डॉक्टर्स और हेल्ट वर्टर्स हेल्ट केर स्ट्राइब ने स्थितिकों समालने में बहुत मदद थी और आज भी कर रहे हैं आप सभी में अपने पहले के अनुभाओं का प्रभावी डंग से उप्योग अपेक्षित है अब आप कल्पना कीजिए कि गत्वर जिन दिनों में हमारे हाल क्या है हमारे पास टेस्टिंग लेप नहीं से इवन मास्ट कहां से मिलेगा ही पीपी केट नहीं और उस समय हमारे ल चाहता लोगडाउन ताकि हम व्यवस्ताओं के एकदम से जितना तेजी से बढ़ा सके और वह हमारी स्ट्रेटिजी काम आई हम व्यवस्ताओं को बना सके समसादन खड़े कर पाएं हमारी अपनी capability बढ़ाई दुनिया से जहां से प्राप्त कर सकते कर पाएं और प्रौनस की कसोती है हमारा बद माईक्व पर होना चाहिए सोटे छोटे कंट्रमेन्ट जोण पर सबसे ज्यादा है जहाँ पर रत्री कर्फियू का प्रवद हो रहा है हमें मेरा बागरा है कि उसके लिए शब्तव between햌 करें कोरोना कर कृत ताकि कोरोना के प्रती एक सजगता बनी रहे। कुछ लोग यह intellectual debate करते हैं कि क्या करोना रात को याता है। हकीकत में दुनिया ने भी रात्री कर्फ्यू के प्रयोग को स्विकार किया है। क्योंकि हर व्यक्ति को कर्फ्यू समय होता है तो याद आता है कि हां मैं करोना काल में जी रहा। और बाकी जीवन व्यवस्ताओं को कम से कम प्रभाव होता है। हां अच्छा होगा कि हम कोरोना कर्फ्यू रात को 9 बजे शुरू करें या रात को 10 बजे शुरू करें और सुबह 5-6 बजे तक चलाएं ताकि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभाव ज्यादा न हो और इसलिए उसक के तरफ भ्यान देने के लेकिन मैंने पहले कहा अब हमारे पास व्यवस्ता इतनी हो चुकी है माइक्रो कंटेन्मेंट जोन उसी पर बल दीजिए आपको अच्छे प्रणाम मिलेंगे हां उसमें जड़ा सरकार को थोड़ी मेहनत ज्यादा पड़ती है गवननस को टाइट र दूसरी बात है हमने पिछली बार कोवीड का आंकडां दस लाग एक्टिव केसे से समा लाग तक नीचे लाग कर दिखा दिया था एक जिस रणदिती पर चलते हुए संभव हुआ वो आज भी उतने ही सटिक है और मज़ा देखिए उस समय सफलता हम ही लोग ने पाई थी तब समसादन भी कम थे आज तो समसादन ज़्यादा है और अनुभव भी ज़्यादा है और इसलिए हम इस पीक को बहुत तेजी से नीचे ला सकते हैं पीक को उपर जाते रोग भी सकते हैं और अनुभव कहता है कि टेस्ट, ट्रेक, ट्रिप, कोवीड एप्रोप्रियेट और कोवीड मेनेजमेंट इनी चीजों पर हमें बल देना है और आप देखिए अब एक विश्या ऐसा आया है मैं आप सभी मुक्हमंत्रियों से आगरे करता हूं कि आप अपने राज्य की मश्री के द्वारा थोड़ा अगर एनालिसिस करें, सर्वे करें और एक सवाल का करोना में यह थोड़ा वेरिफिकेशन का वीशे हैं लेकिन आप भी उसको राज्य में करवा सकते हैं पहले करोना के समय क्या होता था हलके फुलके सिंप्टेंस भी लोग दर जाते थे तो तुरंत एक्शन लेखे थे दूसरा इन दिनों बहुत पेशन्ट असिंटमेटिक ह लगता है तो ऐसे ही थोड़ा जुकाम हो गया ऐसा हो गया कभी कभी तो भी ने जनी रहा और उसके कारण वो परिवार में पहले की तरह ही जिंदगी जीते हैं और परिणाम सोरूप पूरे परिवार लपेट जाता है और फिर इंटेंसिटी बढ़ती है तब हमारे ध्यान है है जो आज परिवार के परिवार जो इसमें लपेट में आ रहा है उसका मूल कारण है शुरू आज एस्यों pada होती है और केरले सोभने होती है उसका उपाया है इन उसका उपाय है प्रोय क्योंकिक किस अ हम जीतना ज्यादा टेस्टिंग करेंगे तो एस पारीवार में वह कोराइब पुरूर्म देश्ट और वर शुंसरी और इसलिए हम अभी चर्चा जितनी वैक्शिन की करते हैं उससे जादा चर्चा हमें टेस्टिंग की करने की जरूरत है बल टेस्टिंग पर देने की जरूरत है और हमने सामने से टेस्टिंग के लिए जाना है उसको तकलीब हो और फिर टेस्टिंग करने के लिए आए और फि वाइरस को कंटेंड करने के लिए एक एहम तरीका है कि हम human host को कंटेंड करें मैंने पहले भी कहा था यह कोरोना एक ऐसी चीज है कि जब तक आप उसको लेकर के नहीं आओगे गर में नहीं आता है और इसलिए human source जो है हर एक को हमने जागरूत करना पड़ेगा उसने नियमों का पारण करना होगा यह बहुत आवशक है और निश्चित तोर पर इसमें testing और tracking की बहुत बड़ी भूमिका है हम testing को light न ले testing को हमें हर राज में इतना बढ़ाना होगा कि positive rate कैसे भी करके 5% के नीचे लाकर के रख रहा है और आपको याद होगा शुरू में जब करोना की खबरे आने लगी तो हमारे यहां completion हो ले लगी वो राज्य तो निकम्मा है वहां बहुत बढ़ गया फलाना राज्य बहुत अच्छा कर रहा है राज्यों की आलोचना करना बढ़ा फैशन हो गई थी तो पहली meeting में मैंने आप सबसे कहा था कि संख्या बढ़ने से आप जराबी चिंता मत कीजिए उसके कारण आपका performance बुरा है प्रेशर में मत रहिए आप testing पर बल दिए और वो बात मैं आज भी कह रहा हूँ संख्या ज्यादा है इसलिए आप गलत कर रहे हैं यह सोचने के जरूत नहीं है आप testing ज्यादा करते हैं उसके कारण positive case measure आते हैं लेकिन बाहर निकलने का रास्ता वो ही है और जो आलोचना करने वाले हैं थोड़े जिन आलोचना सुननी पड़ेगी लेकिन रास्ता तो टेस्टिंग का ही है टेस्टिंग के कान आखड़ा बढ़ा आ जाता है आने दीजिए उसके कान कोई राज्य अच्छा है को राज्य बुरा है ऐसा मुल्यांकन का तरीका ठीक नहीं है और इसलिए मेरा प्राग रहे है कि इस प्रेशल से बाहर निकल जाएए टेस्टिंग को बल दीजिए भले पॉजिटिव के ज़्यादा आते आने दीजिए लेकिन उसी कद हम उपाय कर पाएंगे और हमारी टार्गेट सतर प्रतिशत सेवेंटी परसंट आठी पिस जिया टेस करने का है